हालो अबरीवन चली हम लोग आगे करते हैं रिलेशन और फंक्शन क्लास 11 चाप्टर टू तो पिछली वीडियो तक हमने 11 एक्जामपल नमबर 11 तक कर लिया था तो उसके आगे के कि देखते हैं उसके आगे के चीज़ के तो डेफनेशन नमबर 6 देखे रखा है कि एक हम लोग कहते हैं रियल वैल्यूड फंक्शन किसका होगा जब उसका रेंज होगा हमारे पास वह हमारे पास एक रियल नंबर होगा या फिर उसका कोई सबसेट होगा ठीक है अगर हमारे के साथ साथ हमारा डोमेन भी रियल नंबर हो जाए या उसका सबसेट हो जाए तो तो उसको रियल फंक्शन कहेंगे हम लोग ठीक है ऐसे ही मतलब दो डेफनीशन है हमारे पास कि रियल फंक्शन रियल वैल्यूड का फंक्शन हम लोग किसको कहेंगे तो रियल वैल्यूड किसको कह रहे हैं हम लोग रियल वैलूट फंक्शन किसको कह रहे हैं जिसमें कि हमारा जो रेंज है रेंज जो है वो हमारे पास आर का एक सबसेट हो ठीक है और रियल फंक्शन हम लोग कहा करें real function हमारे पास range and domain दोनों के दोनों जो होगो क्या होगा हमने पास R का subset हो ठीक है R के बराबर हो जाए या फिर उसका subset हो जाए ठीक है तोसको हम लोग कहेंगे real function चलिए आगे दिखते हैं example number 12 let n be the set of natural numbers define a real valued function f from n to n by fx is equal to 2x plus 1 using the definition compute the given table complete the given table below okay तो नीचे कर टेवल कम लोग complete करना है चलिए कर लेते हैं f defined कहां से कहां तक है हमरे पास this one example number 12 f defined कहां से कहां तक हमरे पास natural number से natural number और fx का definition क्या हमरे पास this is 2x plus 1 अब उसने पूछा है कि 1 2 3 4 5 6 7 इसका value क्या होगा हमरे पास तो बहुत सिंपल से चीज़ है ठीक है कि अगर f of 1 पर हमें पता करना है कि f of 1 पर value क्या होगा तो 1 पर value हमरे पास कितना मिल जाएगा 1 पर अगर यहां पर 1 रख दे तो 2 into 1 plus 1 this will be what 3 वैसे f of 2 पर value हमें पता करना है तो 2 पर value किता हो जाएगा 2 times 2 plus 1 this will be 5 f of 3 पर value check करना है तो किता हो जाएगा 3 into 1 sorry sorry 2 into 3 2 into 3 plus 1 this one will be what 7 f of 4 का value किता हो जाएगा पर & 2 into 4 plus 1 this one will be 9 f of 5 का value क्या हो जाएगा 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 13 and f of 7 का जो वेल्व हो जाएगा हमरे पास हो किता हो जाएगा 2 इंटो 7 प्लस 1 यानि कि हमें क्या करना है बस एक्स की जगह पे 7 रख देना है 5 रख देना 4 रख देना जो भी हमें निकालना है ठीक है इस वन विल फिफ्टीन अब अगर हम बाल लेते हैं कि इसको एरो डाग्र प्रण नंबर होगा हमरे पास ठीक है और फ जो है वह यहां से यहां तक में डिफाइंड है लेकिन उसने क्या बोला है कि बस इतने तक ही वाल्यू बताओ एक्चली होगा यह कि यह सब के लिए डिफाइंड होगा ऐसा नहीं है कि इतना ही के लिए 678 डाट डाट डॉस डास इसका मतलब ऐसके वाह कि वणका इमेंग्र घःएंड होगा वह कितना होगा थी होगा वन का जो इमेज होगा बेट वीवी अम्र पस फोर जोगा वह सब सब आयगा वह नृस तरीके से चलते आगा हमरे पास यह फंक्शन हो जिएगा यहां पर कुछ खाली नहीं रहेगा यहां पर कोई भी कोई भी एक्स लेंगे तो उसके लिए यहां पर यह जो होगा वह अपने इसके डबल से एक ज्यादा से क्या होगा जुड़ा हुआ होगा तो यहां पर कोई भी खाली नहीं रहेगा हमरे पास ठीक है अगर इसको हम ग्राफ से बनाना च थ्री मिल रहा था तो ये माल लेता है है कि हमारे पस Вण है ये टू है ये ठी है ये फोर है ये पजिए इस तरीके से तो ध्यान रहे कि चोप एला वाले सेtha hoda हमरे पास याणि कि डो में जो होता है वह यहां पर हम řोग धेखी डो में 4, 5, इस तरीके से हमाल लेते हैं, तो 1 पे हमें चेक करना होगा, तो इधर देखेंगे हम लोग क्या, x-axis में हम लोग domain देखते हैं, इसका ध्यान रखेंगे, और जो range होता है हमारे पास, जो range होता है, range क्या होता है, y का value of x का value, वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे, तो domain हम लोग हमेशा कहाँ देखेंगे, x-axis पे, और range कहाँ पे देखेंगे, हम लोग y-axis ठीक है, कि कोई point range में है कि नहीं है, तो y-axis पे देखेंगे हम लोग बता सकते हैं, अब बात करते हैं, कि 1 जो है, वो किस से related था, तो 1 जो था हमारे पास, तो 3,7 से related हो जाता, तो 3,7 हमारे पास ऐसे आजाता, ठीक है, तो इस तरीके से, अगर हम लोग सारे के सारे points plot करें, तो कुछ इस तरीके से हमारे पास discrete points आएंगे, क्योंकि वो natural number से natural number पे रहे रहा है, सारे के सारे numbers नहीं ले रहा है, वो सरी defined है हमारे पास natural number से natural number पे, तो इस तरीके से, आगर हम लोग points को plot करना चाहते है, तो इस तरीके से जाता हमारे पास, अच्छा, अब अगर महां लेते हैं कि हमारा इस तरीके से f defined from r to r, ठीक है, r to r defined होता अगर हमारे पास इस तरीके से, और हमारा जो function होता, जो function होता, वो ही होता, twice x plus one, ठीक है, तो अब इसका अगर graph बनाने के लिए बोले कि draw graph, इसका graph बनावाओ, ठीक है, कि इसका graph कैसा बनेगा, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, अच्छा, इसका domain क्या होगा अगर function है, तो हमने बोला तना कि पहला set जो होगा, वो पूरा का पूरा domain हो जाएगा, तो यह जो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, अब range हम लोग निकाल के देख लेते हैं, यह तो हमारे पास क्या होगा, यह code domain होगा, दूसरा बाला, अब range होगा कि नहीं, वो तो हम लोग points को plot करते हैं, तो जैसे हमारे पास जो function देके रखा है, y is equal to, कितना हमारे पास, twice x plus 1, fx की जगाप हमने y रख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, y is equal to twice x plus 1, तो जब हम लोग x का value जैसे यहाँ पर हमने x का value 0 रखा, ठीक है, x का value, जब हम लोगों ने 0 रखा, ठीक है, तो y का value कितना मिल जाएगा हमरे पास, 1 मिल जाएगा, तो x का value 0 यह होगा हमरे पास, y का value कितना 1, तो यानि कि यह वाला point मिल जाएगा एक हमें, ठीक है, वैसे ही एक पर y का value 0 रख लो, y का value 0 रख लो, तो x का value कितना मिल जाएगा हमरे पास, minus का half, ठीक है, y का value 0 कहाँ प पॉइंट कितना आगया माइनस हाफ कॉमा जीरो और यह वाला जो पॉइंट आ जाएगा हम रपस कितना जाएगा जीरो कॉमा वन X-axis कॉमा X,Y लिखता है न किसी भी पॉइंट का कॉइंट है तो इस पॉइंट का कॉइंट कितना होगा पर इस तरीक के साथ है तो हमन से तू के बीच में जितने सारे सारे पॉइंटस होगे उन सब के लिए विक ने पॉइंट कोई वेलू मिलेगा जैसे मान लेते हैं कि 1.2 रखा 1.5 रखा 1.7 रखा 1.8 रखा 1.888 रखा 1.89 रखा सब के लिए कुछ न कुछ value मिलेगा हमारे पास वैसे ही इधर माल लेते हैं कि हमने minus 1 रखा minus 2 रखा सब के लिए कुछ न कुछ value मिलेगा तो जब सब को plot करेंगे जब हम लोग सब को plot करेंगे मतलब plot करके और जब मिलाएंगे तो यह हमारे पास एक straight line इस तरीके से इस तरीके से straight line बन जाएगा ठीक है और 10 में आप लोग ने यह किया होगा कि linear equation in two variables में graph बनाने के लिए हमारा वहाँ पर आता था कि y is equal to 2x plus 1 का graph बना ठीक है कि domain R होगा ठीक है अब सिंस यह देख यह जो graph है हमारे पास यह जो line है हमारे पास यह infinitely इधर भी चलते जाएगा और इधर भी चलते जाएगा उसका कोई सीमा नहीं है कि कहां पर जाके रूखे घब हो तो अगर हमें चेक करना है कि domain क्या है तो हम लोग यह चेक कर लेते हैं कि x के किस value के लिए defined है जो graph है एक मतलब function जो है वो इसके किस value के लिए defined है ठीक है तो graph से देखा जाए तो कैसे पता करेंगे हम लोग वहां से vertical line करेंगे अगर वो कट कर गया अगर कर गया इसका मतलब यह है कि कुछ ना कुछ egle जारूर निकाल के देदेगा जैसे टू पे हमने vertical line draw किया तो यहाँ पर cut कर गया इसका मतलब यह है कि यह value दे देगा जब हम लोग 2 रखेंगे function में जो भी function हो यह जिसका भी graph हो जब 2 रखेंगे तो यह मिल जाएगा और यह हमें पता है कि यह कितना मिलेगा यहाँ पर 5 मिलेगा हमारे पास ठीक है वैसे ही 1 पर हमें चेक करना है तो 1 पर हम लोग जाके चेक कर लेंगे तो इसका मतलब यह है कि अगर हमें domain देखना है कि x का कोई value जो है वो domain में है कि नहीं तो वहाँ से vertical line draw कर लो जैसे इदर से माल लेते हमें check करना है कि यह domain में है कि नहीं तो vertical line draw किया अगर cut कर गया कट कर गया इसका मतलब कि वह domain में है क्योंकि कुछ ना कुछ value देगा तो वह domain में है हमारे पास तो यहाँ से हम लोग कोई वी vertical line draw करेंगे कोई वी vertical line draw करेंगे वो कहीं न कहीं इसको जाकर करेगा ही करेगा तो domain क्या हो जाएगा और पस र हो जायगा तो अगर हमें सिर्फ graph दिया हुआ है तो भी हम लोग बता सकते हैं कि इस function का जो domain होगा वो क्या होगा हमारे पस ठीक है अब अब बात करते हैं range की किसका range क्या होगा ठीक है range तो हमने क्या बोला range हम लोग कहां पर देखते हैं y axis पर देखते हैं तो range इसका कैसे पता करेंगे तो कोई भी point यहां पर उठाओ मतलब y axis पर कोई भी point उठाओ और वहां से horizontal line draw करो horizontal line draw करो देखो कहीं cut कर गया क्या जैसा यए point हमें चेक करना है कि range में होगा कि नहीं हमने horizontal line लाइंड़ किया क्ट कर गया कट करै इसका मतलब कि यह वह range में होगा हमारे पास कोई भी point उठाया वहां से horizontal line drop किया देखा यहां पे कट कर गया कोई BILL point उठाया यहां से da colorful line इसका मतलब कि यह point range बें होगा, तो ऐसा कोई भी point नहीं होगा जहां से कि horizontal line draw करने पे यह हमारा इसको cut नहीं करेगा, यह इसको cut नहीं करेगा, इसका मतलब कि सारे के सारे points हो जाएंगे y axis पे ये उसका range हो जाएगा, वो भी हमारे पास क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा real number पर यानि कि मा इन फीनिटी से लेगा और कहा तक बान तक मायन फीनिटी टि इंफिनिटी तर ठीक है इसी को हम लोग कह सकते हैं कि यह जो आम फी 노ick टिताकि इसी को तो कहते हैं पुरा का पूरा हमारे पास फंक्सन है ठीक है मांद लेती है उसमिन डॉमें के बारे में कुछ नहीं दिया हूं पूछाए कि इसका डॉमेन और रेंज बताा ह। find a find domain domain and range इसका range और डॉमेन संथ सब्सक्राइब इसका डॉमेन और रेंज क्या होगा तो देखो तो डोमेन पता करने का क्या होता है, डोमेन क्या होता है हमरे पास, डोमेन होता है हमरे पास set of values of x, for which, for which, और given function is defined, given function is defined, ठीक है, यानि कि, यह वो values है हमरे पास, x, मतलब वो values होंगे, जिस पे के लिए given function जो है हमरे पास defined है, एक तरह से आप function को ऐसे भी समझ सकते हो, कि यह क्या है, यह function जो होता है, that is called range, यहाँ से मरे पास, range जो होगा, output, ठीक है, जैसे माल लेते हैं कि हम लोग यहाँ से, हम लोग यहाँ से اक function लेते हैं, twice x plus one, वाला ही यह लेते हैं ठीक है, तो हम लोग यहां से 1 डालते हैं, 1 डालेंगे, तो यहां से किता निकल के आ जाएगा, 3 निकल के आ जाएगा, ठीक है, यहां से 2 डाला, तो 2 के बाद किता निकल के आ जाएगा हमरे पास, 5 निकल के आ जाएगा, तो यह सारे के सारे जो हैं, वो input वाले मे करेगा इसको कोई प्रावल्म नहीं है ठीक है यह 5 डालेंगे तो यहां से कुछ ना कुछ हमें आउटपुट यानिकी 11 जो होगा वो निकाल के देदेगा हमारे पास ठीक है इसको आप ऐसे समझो कि जैसे माल लेते हैं टीफाइंट नहीं है क्योंकि ہوगा क्या कि सुप्रण कुछ चलेगा डो में यहां नहीं चलेगा तो हम लोग ऐसा कहेंगे कि domain हमारे पास इसका क्या हो जाएगा कि सब कुछ ले लो x belongs to r ले लो और उसमें से क्या करो one को घटा दो one नहीं चलेगा सब कुछ चलेगा one नहीं चलेगा और एक दो एक्जामपल्स लेते हैं ठीक है domain और range को लेके जैसे माल लेते हैं कि यह हमारे पास जो definition है वो वहारे अगर हमने टु भाहर देगा ठीक है अगर हम लोगसे माइनस टू डालेंगे तो अगर अपर के अंदर वाला जो पारत होना चायए यह पॉसिटिव होना चाहिए तो रूस मतलब यह माइनस टू है चिसे तो ऐसे ऐसे करके क्या domain में नहीं होगा जितने negative number है वो कोई भी यहाँ पे हमारे पास domain में नहीं होगा अच्छा 0 डालने पे होगा हाँ 0 डालने पे चोई problem नहीं है 0 डालने पे यह 0 निकाल के दे देगा हमें ठीक है लेकिन इस पे क्या हमारे पास बैसे माईनस टू पर च्रीटी नमल्बर से टीक है जसे माईनस का वइन फॉय बीकर लेते हैं उस से बिशूंना हो जाएगा हमए पास दो मेंज यह जो जाएगा मरुअ तक यानि कि सिर्फ positive numbers के लिए यह क्या है defined है सिर्फ positive numbers यहाँ पर चलेंगे एक और example ले लेते हैं ठीक है जैसे माल लेते हैं कि हमारे पास एक function बन गया हमारे पास x plus 2 divided by x minus 3 x plus 2 divided by x minus 3 तो अब यह क्या लग रहा है कहां पर not defined होना चाहिए तो domain अब हम लोग होगा है सब कुछ चलेगा पस 3 नहीं चलेगा 3 पर यह not defined हो जाएगा हमारे पास तो domain में क्या हो जाएगा x belongs to r minus 3 अब आते हैं उपर वाले question पर वाले question में हमने क्या बोला था कि हमारे पास एक function देके रखा है y is equal to twice x plus 1 twice x plus 1 एक function देके रखा है और इसका domain और रेंज पूसा है तो इसका domain क्या हो जाएगा domain तो simply जो हो जाएगा हमरे पास domain वो क्या हो जाएगा x belongs to r यानि कि कैसे निकालते हैं इसका जो range होगा हमारे पास वह कैसे निकाला यह तो एक तो तरीका देखो ऐसे है कि इसको हम एक से function of y लेकर आते हैं तो x is equal to कितना हो जाएगा y minus 1 by 2 x is equal to क्या हो जाएगा हमरे पास y minus 1 by 2 ठीक है तो यहां से हम लोग पास वह भी किस से belong कर जाएगा r से belong कर जाएगा ठीक है y जो है वो कौन कौन सा value ले सकता है अगर माल लेते हैं कि ऐसा बन जाता one one up one y minus 1 ऐसा x is equal to हमरे पास ऐसा बन जाता one up one y minus तो हम लोग कहते हैं कि वाई सब कुछ ले सकता है वन नहीं ले सकता है इसका मतलब कि रेंज क्या हो जाएगा सब कुछ चलेगा वन नहीं हो पाएगा हमारे पास ठीक है तो यहां पर ऐसा कुछ बना नहीं है हमारे पास तो यहां पर कुछ भी ले सकता है यहां पर कुछ भी से infinity for range range पता करने के लिए हम यह तरीका बता रहे हैं ठीक है कि X कहां से कहां तक जा रहा है माइनस इंफिनिटी से infinity तर फिर क्या करना है देखो X के बाद क्या करना है टू से multiply करना है एक दो अब यह क्या बन गया हमारे पास यह बन गया वाई यह बन गया हमारे पास वाई तो वाई कहां से कहां तक चला जाएगा हमारे पास माइनस इंफिनिटी से infinity तक तो range क्या हो गया हमारे पास रेंज हो जाएगा minus infinity से कहां तक sorry minus infinity से लेगे कहां तक infinity तद तो यह ज़्यादा easy तरीका होता है range पता करने का ठीक है अभी और हम graph की मदद से भी बता देंगे की कैसे हम लोग range निकाल सकते हैं ठीक है तो यह वाला question जो हमें करना था वो हो गया हमारे पस ठीक है कि उस पर सिर्फ वैल्लू पूर्स आता है कि कितना वैल्लू होगा हमारे पास तो सारे वैल्लू हमने निकाल दिये ठीक है अब आगे आते हैं कुछ फंक्शन के बारे हम बात कर लेते हैं तो पहला है हमारे पास आइडेंटिटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीट function के बारे में जानते हैं का identity function क्या होता हम रपास identity function का जो definition होता है वो होता है y is equal to fx is equal to x ठीक है ना यानि कि जो input दिया जो input दिया जो input दिया वही output निकल गया वही output निकला है ठीक है मतलब ऐसे समझो कि यह हमारा वह machine है identity function वाला तो यह क्या है एकस है तो यहां से आप एकस का वैल्ली तो डालते हो ना एकस का वैल्ली तो डालते हो चलो हमें इसको fx बोल देते हैं यह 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 रही होता है जो इनपूट डालेंगा वही आउटपूट वन डाला बाहर से वन निकल क्या जाएगा तो यह होता है हमारे पास क्या identity function ठीक है जो input देते हैं वही हमारे पास output निकल क्या जाएगा तो यह तो यह बश्यवर वापस से क्या है हमारे पास definition है f-x equal to x fx equal to x तो आप यह देखो यह function कौन सा ऐसा point है जिस पर कि नौट डिफाइन हो सकता है कोई ऐसा point है क्या just पर नौट हो जाए हमारे पास ठीक है तो यह क्या हो जाएगा इसका domain जो हो जाएगा मरे पस इसका जो domain हो जाएगा हमरे पास, वो क्या हो जाएगा, x belongs to r, यह हर एक x के लिए defined है, हर एक x के लिए defined है, यानि कि यह machine जो है न, वो कोई भी x का value मना नहीं करेगा, कोई भी x का value मना नहीं करेगा, कुछ भी डालेंगे, तो कुछ न कुछ हमें बाहर निकाल के दे देगा, तो इसका domain क्या हो गया हमरे पास, r हो गया, ठीक है, range की बात करते हैं, कि range क्या होगा हमरे पास, तो अभी हमने range के लिए क्या बोला, कि x जो है वो क्या कर रहा है, arc वो बिलॉंग कर रहा है, इसका मतलब है कि x क्या हो गया, minus infinity से infinity चला गया हमरे पास, अब x और y दोनों तो बराबर ही है, तो x की जगा पर y रख देंगे, तो ये भी कहा से कहा तक चला जाएगा हमरे पास, minus infinity से infinity, तो हमरे पास जो range हो गया, range हो गया, वो भी क्या हो गया, तो range भी आर और इसका domain होगा हमरे पास, दोनों के दोनों क्या हो गया, r हो गया, अब बात करते हैं, इसके graph की, ठीके, इसका graph कैसा होगा, y equal to x का, तो देखो graph बनाने के लिए, अब ये since सब के लिए defined है, तो आप क्या किया करो, कि सिर्फ, दो points को plot किया करो, फटा-फट से, x का value 0 रखो, x का value 0 रखो, तो y का value कितना जाएगा, 0 आ जाएगा, तो एक तो ये point मिल गया हमरे पास, x का value 1 रखो, y का value 1 मिल गया, x का value 1, y का value 1, अब since ये सब के सारे points के लिए defined है, तो मतलब x के हर एक value के लिए defined है, तो इसका जो graph होगा, वो कैसा होगा हमरे पास, ये, y equal to x का graph, x और y, ठीक है, y equal to x का graph जो होगा, वो कुछ इस तरीके सा हो जाएगा, हमरे पास, ठीक है, यानि जितना x डालेंगे न, यहाँ पर अगर 2 डाला, तो ये कहाँ पर जाके इसको मिलेगा, 2 पर जाके मिल रहा होगा, यहाँ से अगर माल लेते हैं कि 1.5 डाला माइनस का, तो ये कितना देदेगा, हमरे पास, माइनस का 1.5 देदेगा, यानि कि जो input वही output हमारे पास हो गया, तो y equal to x, graph important हमरे लिए, ठीक है, graph काम लोग ध्यान लखेंगे, तो y equal to x का जो हो जाएगा, आमरे पास graph, वो ये हो जाएगा, तो domain क्या हो गया है इसका, domain r, range r, और graph हमरे पास यह हुआ, तो यह होता है identity function, let r be a set of real numbers, define a real valued function f from r to r, fx equal to x for h, each x belongs to r, such a function is called the identity function, hence the domain of range r हो गय deadline होता है, जो कि origin से क्या करता है, pass करता है, हमारे पास, दूसरा करते है, constant function, ठीक है, दूसरा है हमारे पास, constant function, ठीक है, second one is constant function, अब constant function की बात करते है, constant function क्या होता है, इसका definition जो होता है, हमारे पास, वो होता है, y is equal to fx equal to c, ठीक है, यानि कि यह एक ऐसा function है, यह एक ऐसा machine है, ठीक है, कि इस पर कोई फर्खी नहीं पड़ता है, कि आप क्या input देते हो, ठीक है, one डोगे, तो भी यह c द देगा, ठीक है, two दोगे, तो भी यह c देदेगा, three डाला, तो भी यह c देदेगा, हमारे पास, ठीक है, मतलब कि इसको कोई फर्खी नहीं पड़ता है, कि आप इसमें input क्या डाल रहे हो, ठीक है, यह सारा क्या गरता है, c देदेता हमारे पास, constant function, इसको हम लोग कहते हैं क independent of x है हमारे पास, ठीक है, यह जो है हमारे पास independent of x है, यानि कि input पर डिपेंडी नहीं कर रहा है, कि input क्या है, ठीक है, जैसे उपर वाला था, है कि input पर dependent था जो हम लोग डाल रहे थे वह हमारा निकल रहा था तो dependent था उस पर यहां पर क्या है यह independent है उसको कोई लेना देना ही नहीं है कि अंदर में क्या मतलब कि क्या दिया जा रहा है इंपुट में ठीक है कुछ कि किसी पर मना करेगा क्या किसी पर मना करेगा क्या वैसे सोचा हो ठीक है कि कि किसी value को मना करेगा क्या नहीं मना करेगा तो x belongs to क्या जाएगा हमरे पास लिए और आजायोगा एक्स्थो हमरे पास वो डोमेंग को Found करता है तो एक्स भिलॉंग श्टु क्या जाएगा और आजायोगा जायोगा चिया होगा Nu स्ट्धिक X कि का होता है T dus रेंजरे होता है ऑउट पूट का क्लेक्षरॉं तो आउट पूट क्या दे रहा है तो इसका range जो हो गया, वो क्या हो जाएगा, हमरे पस C हो जाएगा, अब जैसे माल लेते हैं, C कुछ भी हो सकता है, positive हो सकता है, negative हो सकता है, 0 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हमाल लेते हैं, कि Y जो है, वो हमरे पस 2 के बराबर है, या फिर इसी को कहो कि FX जो है, that is equal to what, 2 के ब मतलब देखो क्या हुआ कि कुछ भी डाले वन डालेंगे तो भी माल लेते हैं यह 1 2 2 देदेगा 2 डाले तो भी 2 देगा 2.5 डाले तो भी 2 देदेगा हमारे पास minus का 1 डाले तो भी 2 देगा minus का 2.5 डाले तो भी 2 देदेगा तो actually graph इसका कैसा हो जाएगा इसका जो graph होगा वो कैसा हो जाएगा इस तरीके का यह graph हो जाएगा हमारे पास this one is x, this one is y अब यह क्या है हमारे पास यह y equal to 2 का line है तो अब से ध्यान रखेंगे कि अगर y is equal to sum constant है तो line जो होटा है वो क्या होता है हमारे पास horizontal line होता है इसका जो graph होता है वो क्या वाता हमारे पास horizontal line होता है ठीक है तो y-axis पे तेखो क्या क्याとか और होगा डोमेन होगर देखना है इस तरीके से वो कट करेगा हमारे पास थिक है तो 20 हमारे पस क्या हो जाएगा और हो जांगा हम लोग यहां से देख सख्कता सकते हैं कि clauses होगा मर पसो क्या हो जाएगा और हो जाएगा बात करते हैं कि to range रेंज पर हमने क्या है कि कोई भी हर्योंटल लाइन ड्रॉ को जैसे वहमें चार्यां पर लाइन ultramanement क्या धिकार कोला नहीं कर रहा है वाएरा कर रहा है क्कॉण कहीं कर रहा है क्थव पॉइंपिंधिन की हिए तो प्यान तुप्स्न यह जो एक ऐसा है मेरे पास यह मसीन कुछ इस तरीके का है ठीक है कि यह मसीन कुछ इस तरीके का है डालते हो यहां से यह सिर्फ और सिर्फ तू ही बाहर देगा ठीक है तो इसको कहते हैं हम लोग क्या constant function, ठीक है, graph कैसा होता हमारे पास, ठीक है, graph of constant function, graph of constant function will be horizontal, ठीक है, किसी का भी graph बनने के लिए बोले, जैसे माल लेते हैं कि fx equal to minus 5 का graph बनने के लिए बोला जाए, तो बस बहुत simple है हमारे पास, यह x हो गया, यह y हो गया, तो minus 5 यहाँ पर माल लेते हैं, जैसे यह minus 5 है हमारे पास, तो इसका जो graph हो जाएगा, वो कैसा हो जाएगा, यह हो जाएगा, ठीक है, जैसा fx equal to माल लेते हैं, यह कितना हो जाएगा, y equal to minus 5, fx equal to minus 5 का हो, ठीक है, जैसे माल लेते हैं कि y equal to 1 का बनाना हमारे पास, यह y equal to 1 का इक्स के हर एक वेल्यू के लिए डिफाइंड होगा और जो रेंज होगा वो सिर्फ और सिर्फ वही वहाला पॉइंट होगा जो की क्या देखा है डिफाइंड फंक्शन एफ फ्रम आल तो आर एफ एक्स सी एक्स बिलॉंग्स टूर्वर सीज़ कॉंस्टेंट फो एच एक्स बिलॉंग्स टूर्ण टूर्ण फिस एंड रेंज इस सी ठीक है ग्राफ जो होता मार पास हो कुछ इस तरीके का बंता है ओके थैंक thank you, बाकि नेक्स लास में लुकर लेंगे